हलो दोस्तों बेलकम बैक इन माई यूटूब चैनल तो कैसे हैं दोस्तों आप सब आज हम एक ऐसा प्रोग्राम बनाने वाले हैं डेफ में डेकुरेटर का यूज करके अपने फंक्शन में जिसे दोस्तों दो नमबर का एड कर सकें लेकिन सिंप्ली एड दोस्तों नहीं करना अब हमें हमें यूजर से दो नमबर लेंगे दोस्तों अगर यूजर को भी एक नमबर जीरो इन्पुड करता है तो उसे मैसेज आए ट्राइगैन फिर से इन्पुड ले सकें एड एडिट कर सकें तो दोस्तों बिना टाइम पास किया हम अपना कोडिंग श्टार्ट करते दोस्तों सबसे पहले हम एक function बनाएंगे def add नाम से और इसमें दोस्तों हम आर्गुमेंट पास कराएंगे ए भी जो दो नमबर रहेंगे एंड इस दो नमग दोस्तों क्या करना है हमें add करना है लेकिन simply print नहीं करना है दोस्तों से क्या करना है वह आगे देखते रहें हमें एक डेफ फंक्शन क्रिएट कर लिए दोस्तों इसमें हमने दो आर्गुमेंट ले लिए हैं भी एंड उसे हम simply print करवा दिया है अब हम यहाँ पे एक और फंक्शन लेंगे एक और फंक्शन रेट क्रेड करेंगे डेफ अ स्माठ नाम से यहाँ पर भी आर्गुमेंट को पास करा जैता है दोस्तों अब दोस्तों यहां पर हम लोग डेकुलेटर का युज करेंगे तो डेफट इननर कि यह भी दोस्तों कि दोस्तों हमने क्या कर रहे हैं एक function प्रक्रियेट गया है जिसमें दो नवर को add करना है फिर एका smart नाम से function नहीं है फिर वहाँ पर हम लोग inner के def inner नाम का function नहीं है उसी कंदर जिसने decorator का यूज करते हैं दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर decorator का यूज करते हैं दोस्तों if condition लेंगे अगर if a जो यह नंबर होगा जो user input लेगा अगर वो जीरो होता है और बी नंबर लेगा वो भी जीरो होता है तो उसे एक message आए क्या message दोस्तों उसे message मिले जो हम लोग print करवाएंगे तो हम प्रिंट हम लोग करवा देंगे दोस्तों try again दोस्तों उसे simply a message मिलेगा और दोस्तों यहाँ और उसे फिर से input लेजाएंगे दोस्तों यह input लेजाएंगा एंप लेगा एंप फिर भी तो एंट इंट इंपोर्ट दोस्तों हमने नंबर प्रिंट करवाद यहाँ पर हो अब भी भी लेंगे दोस्तों यूजर से हम लोग तो भी इंट इंपोर्ट दोस्तों हमने एबी ले लिया इस condition लिया अब यहाँ पर इल्स का यूज़ करेंगे अगर यूजर तो एबी मेंसे कोई भी जीरो नहीं लेता है तो simply क्या करेंगे दोस्तों उसे add करवाद है हम लोग तो add a b अब दोस्तों हमारे फंक्शन दोस्तों त्यार हो चुका है अब हम आपे calling का यूज़ करेंगे यहाँ पर इंटर फंक्शन में दोस्तों करेंगे दोस्तों calling करने जा रहे हैं सबसे पहले यहाँ पर एक message करवाएंगे हम दोस्तों यहाँ पर message प्रिंट करवागी है simply number यहाँ दोस्तों यहाँ पर हम प्रिंट करवाएंगे इंटर फंक्शन कॉल होगा तो फिर input लेने के लिए दोस्तों यह तो हो गया if condition के लिए हम लग फिर से input लेंगे जो a b के लिए होगा तो a is equal to enter input तो दोस्तों आप यहाँ इसके लिए a ले लिए है अब हम b b लेंगे इन्ट इन्पोर्ट इन्पोर्ट इंटर नंबर यहाँ पर हम लोग ने क्या किया है सबसे पहले हमने एक function लिया def नहीं से function क्रेट किया add जो दो नमर को add करेंगे तो simply उस नमर को add कर दी दोस्तों फिर आप एक def आ स्मार्ट नमर को function क्रेट किया है वहाँ पर def inner का उसकी है यहाँ पर operator का उसकी है और हमने यहाँ पर if or else condition दिया है अगर a और b कोई भी अगर 0 होता है तो user को एक message print कराएंगे हम लोग try again और उससे फिर से input लेंगे आप नमर को add करवाएंगे अगर a b 0 नहीं होता है दोस्तों तो simply उससे else condition पाना पड़ेगा और इल्स पर आएगा और नमर को add कराएंगा दोस्तों फिर inner call करेंगे दोस्तों and print numbers करवा है a input लिए b लिए फिर आपर calling कर दिया दोस्तों यह आपर input इल्स के लिए लिए दोस्तों यह दोस्तों यह पर चीज छूट गी है दोस्तों यहाँ पर हम a b की लेते हैं त्याहाँ पर हमें फंक्शन को इंटर पास वापस बेदेना आपके add के लिए त्याहाँ दोस्तों हम लोग इंटर का यूज करेंगे नहां इंटर calling कर दिया दोस्तों हम लोग add से हम सिप्ली शेव कर नहींगे f5 से स्थ def जूस्तो अब हम पर नंबर लेंगा लए दोस्तों कमerson नंबर नहीं दोस्तों हमने याए यह दोस्तों फिरसे नंबर भोल् για जूरेने के लिए में फिरसे में फोर लिया और तुलिया व्य नंबर तो दोस्तों इसे यह अगर आपको बीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करें चैर करें और ऐसी अच्छे वीडियो के लिए वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों और वेल आइकर को दवार